अस्सलामुअलैकुम, welcome to student tube. आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश की बुक का जो चैप्टर नंबर 2 है वो पढ़ेंगे और इसे अच्छे से समझेंगे। तो चैप्टर नंबर 2 है Shah Abdul Latif Bhittai. तो स्टार्ट करते हैं। Shah Abdul Latif Bhittai, who is lovingly called Lal Latif by his devotees, was a noted Sindhi Sufi scholar, mystic, saint and poet. Shah Abdul Latif Bhittai, जो कि अपने अकीदतमंदों से लाल लतीफ़ कहलाया करते हैं, एक मशहूर सिंधी सूफ़ी आलिम हैं, सुन्नतों पर अमल करने वाले हैं, यानी कि बुज़ुर्ग हैं और शायर हैं। ठीक है। He is considered as the greatest Muslim poet of the Sindhi language. Shah Abdul Latif Bhittai Sindhi ज़बान के सबसे बड़े या फिर अजीम मुसलमान शायर समझे जाते हैं। Information about the life of Bhittai has been mostly been collected from oral tradition. अब जो मालूमात हैं जो शाह भिटाई के मुतल्लिक इकट्ठी की गई हैं वो तमाम जो हैं वो ज़बानी रिवायात से जमा की गई हैं। ठीक है। A renowned Pakistani scholar, educationist and writer of plays, dramas and stories, Mirza Qalich Beg is said. एक मशहूर पाकिस्तानी स्कॉलर, माहिर तालीम और ड्रामों के मुसन्निफ़ मिर्ज़ा बेग, मिर्ज़ा कलीच बेग कहते हैं, क्या कहते हैं? Mirza Qalich Beg is said to have collected details about the early life of Shah Bhittai from some of the old people living at that time. उन्होंने पुराने ज़माने के जो कुछ लोग थे उस वक्त जो ज़िंदा थे उनसे शाह भिटाई के मुतल्लिक उनकी जो इब्तदाई लाइफ थी, इब्तदाई ज़िंदगी के मुतल्लिक बहुत सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी की। These people had heard these facts from their fathers and grandfathers. अब ये मालूमात जो उन लोगों के पास थी वो उन्होंने अपने बाप और अपने दादा से सुनी हुई थी। Some of whom had seen Shah Latif in person, मतलब उनमें से कुछ लोगों ने शाह लतीफ़ को सच में ज़ाती तौर पर देखा भी था। And had even spoken to him, और उनसे बात भी की थी। As a Sufi poet, Latif's Urs is held at his shrine every year on 14th Safar, the second month of the Muslim calendar. तो इस्लामी साल का जो दूसरा महीना है सफ़र, 14 सफ़र को Shah Abdul Latif Bhittai का जो उर्स है वो उनके मज़ार पर मनाया जाता है। Thousands of people gather and listen to the saint song sung on the tamburo. हज़ारों की तादाद में लोग इकट्ठे होते हैं और तंबूरो जो होता है वो एक इंस्ट्रूमेंट होता है, म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट होता है, उस पर जो सेंट्स सॉन्ग्स होते हैं उन्हें वो सुनते हैं। Many learned man read papers that tell about Latif's life and his poetry. बहुत से जो पढ़े लिखे लोग हैं वो।
पेपर्स में शाह लतीफ़ की लाइफ और उनकी पोइट्री को पढ़ा करते हैं। Some of the key aspects share by different scholars about Lal Latif are given below. अब उनमें से जो कुछ की एस्पेक्ट्स हैं वो डिफरेंट स्कॉलर्स ने, मतलब कि डिफरेंट आलिम ने लाल लतीफ़ के बारे में बयान किए हैं, वो नीचे दिए हुए हैं, तो चलें उन्हें पढ़ते हैं। Number 1, background and family. Shah Latif's ancestral roots lay in Afghanistan. तो शाह लतीफ़ के जो, अ, आबा अजदाद की जो जड़ें हैं वो अफ़गानिस्तान से हैं। Some historian say that Shah Latif's father Syed Habib Shah migrated from Matiaro, his ancestral home in Afghanistan, to Bhenpur in Sindh in order to gain spiritual contact with Bilawal, a local pious man. अब सम हिस्टोरियंस यानी कि कुछ तारीख़ी लोगों का ये भी कहना है कि शाह अब्दुल लतीफ़ के जो फादर थे सैयद हबीब शाह, वो मटियारू से हिजरत कर कर सिंध आए थे। मटियारू जो कि इनका आबाई घर है, वहाँ से भेनपुर सिंध में आए। भेनपुर सिंध का एक इलाका, वहाँ पर आए इन ऑर्डर टू गेन, अ, कुछ रूहानी कांटेक्ट, कुछ रूहानी जो तालीमात कह लें, उसके लिए वो बिलावल नामी एक मुत्तकी और परहेज़गार शख्स के पास आए थे। मतलब वो रूहानी इल्म सीखना चाहते थे। Others say that his ancestors migrated to Sindh from Herat. अब कुछ लोग ये कहते हैं कि उनके जो आबाई, आबाई अब कुछ लोग ये कहते हैं कि उनके जो आबा व अजदाद थे वो माइग्रेट कर कर सिंध आए थे फ्रॉम हेरात से, ठीक है। और कुछ का कहना यह है कि वो मटियारू से आए थे, और कुछ का कहना यह है कि वो हेरात से आए थे। Sindh was then a center of Muslim culture and Shah Latif ancestor liked it so much that they decided to make it their home. अब उस वक्त जो सिंध था वो मुस्लिम कल्चर का, अ, सेंटर हिस्सा था, मतलब, अ, उस मरकज़ कह लें उसे, कि सिंध जो था उस वक्त मुस्लिम कल्चर के लिए मरकज़ था। तो शाह अब्दुल लतीफ़ के जो आबा व अजदाद को ये बात बहुत पसंद आई और उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो वहीं रहेंगे, मतलब उन्होंने वहाँ पर अपना घर बना लिया। Number 2, the name Bhittai. अब बात आ रही है उनके नेम भिटाई की, क्योंकि उनका नाम तो शाह लतीफ़ था, तो भिटाई कैसे पड़ा? In 1742, Shah Latif left his home and went to live on a mound at some distance from his village. अब शाह अब्दुल लतीफ़ अपना घर छोड़कर एक टीले पर रहने के लिए चले गए जो कि उनके गांव से कुछ फासले पर था। A mound of sand is called Bhit in Sindhi. अब ये जो मिट्टी का जो टीला था वो सिंधी ज़बान में भिट कहलाता था। Due to the fact that he lived on this mound for the rest of his life, Shah Latif came to be known as the saint of Bhit. अब इस फैक्ट की वजह से कि शाह अब्दुल लतीफ़ ने अपनी पूरी ज़िंदगी उस टीले पर गुजारी, तो शाह अब्दुल लतीफ़ का जो नाम था वो भिट पड़ गया। To this day as he famous all over the country as Shah Abdul Latif Bhittai और शाह लतीफ़ और ऑफ द माउंट। शाह अब्दुल लतीफ़ जो थे वो पूरे मुल्क में शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई या शाह लतीफ़ ऑफ द माउंट यानी शाह लतीफ़ टीले वाला कर कर वहाँ पर मशहूर हो गए। तो इस तरह से शाह अब्दुल लतीफ़ के नाम के साथ भिटाई लगा। अब early life and education. Shah Bhittai was born in 1689 AD और फोर्टीन सफ़र 1102 हिजरी। हिजरी के मुताबिक 1102 और एडी के मुताबिक 1689 in a small village called Hala Haveli. Shah Abdul Latif Bhittai Hala Haveli में पैदा हुए, a few miles to the east of the present town of Bhit Shah, जो कि भिट शाह जो कि एक टाउन था उससे कुछ मील के फासले पर मौजूद था। Latif was raised during the golden age of Sindhi culture. अब शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई जो थे वो जो सिंधी कल्चर का जो सुनहरी दौर था उसमें परवरिश पाई उन्होंने। His first teacher was Akhund Noor Muhammad Bhatti, but mainly he was self educated. अब शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के जो पहले उस्ताद थे वो थे अखुंद नूर मोहम्मद भट्टी, और बट लेकिन जो शाह लतीफ़ की जो तालीम थी वो उनकी सेल्फ़ एजुकेटेड थी, मतलब कि वो ख़ुद तालीम याफ्ता थे। अब सेल्फ़ एजुकेशन क्या होती है? सेल्फ़ एजुकेशन ऐसी एजुकेशन होती है जो कि बग़ैर किसी मास्टर, किसी उस्ताद या किसी इंस्टीट्यूशन के गाइडेंस के बग़ैर हो। मतलब ना आप किसी मदरसे गए हो, ना ही आप किसी स्कूल गए हो, और आपने ख़ुद वो तालीम हासिल की हो, चाहे वो बुक्स रीड करके हो या चाहे जिस तरह से भी हो, वो होती है सेल्फ़ एजुकेशन। ठीक है। Although he received little formal education, the Risalo provides proof that he knew Arabic and Persian quite well. Shah Abdul Latif ने कुछ फॉर्मल एजुकेशन जो थी वो भी हासिल की, बट शाह अब्दुल लतीफ़ का जो रिसाला है वो इस बात को प्रूफ करता है कि शाह अब्दुल लतीफ़ को अरबिक यानी कि अरबी, पर्शियन, फ़ारसी ज़बान जो थी बहुत अच्छे से आती थी। Various references in Shah Jo Risalo indicate that he had in-depth knowledge of the Holy Quran and the Hadith. अब शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई का जो रिसाला है उससे बहुत सारे रेफरेंसेस ये मिलते हैं जिससे ये पता चलता है कि शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई को इन डेप्थ यानी डीपली नॉलेज थी कुरान पाक और हदीस की। ठीक है। His poetic collection included the Masnavi of Maulana Jalaluddin Rumi and Shah Karim's poem. अब इनकी जो पोइटिक कलेक्शन है यानी शायरी की जो कलेक्शन है उनमें क्या शामिल है? Masnavi of Maulana Jalaluddin Rumi and Shah Karim's poem इनकी कलेक्शन में शामिल है। अब नंबर फोर है यूथ यानी जवानी। Young Latif had a very sensitive mind, यानी कि शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई जवानी में उनका जो माइंड था वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव, हसास था। While he was only a boy he started composing poetry.
Shah Abdul Latif Bhittai ने कम उम्र में ही शायरी लिखना शुरू कर दी थी। His admiration for the beauty of nature filled his heart with the love of God. अब उनकी जो पसंदीदगी थी कुदरत की खूबसूरती को लेकर, उस चीज़ ने उनका जो दिल था वो खुदा की मोहब्बत से भर दिया था। In 1713 the Sufi poet married with Bibi Sayyida Begum. 1713 में Shah Abdul Latif Bhittai ने बीबी सैयदा बेगम से शादी की। His wife dead at an early age. Shah Abdul Latif की जो बीवी थी वो कम उम्र में ही इंतकाल कर गई। Before she could have any children, इससे पहले कि इनकी कोई औलाद होती, उनकी जो वाइफ थी कम उम्र में ही इंतकाल कर गई। However Shah never married again. इसके बाद Shah Abdul Latif Bhittai ने कभी शादी नहीं की। His heart turned more and more towards religion and devotion and he felt restless. अब Shah Abdul Latif का जो दिल था वो ज़्यादा से ज़्यादा मज़हब और अकीदत की तरफ माइल होने लग गया और वो बहुत बेचैन होते थे और आम घरेलू ज़िंदगी गुजारना उनके लिए मुश्किल हो गई थी। Latif's love of God grew more and more to the extent that he found pleasure only in devotion. अब Shah Abdul Latif का जो प्यार था खुदा के लिए वो बढ़ता चला गया और इसी चीज़ में Shah Abdul Latif Bhittai को, मतलब खुदा की अकीदत में ही Shah Abdul Latif Bhittai को फिर सुकून हासिल हुआ। उन्होंने इसी में ही अपना सुकून तलाश किया। As a result he spent most of his time in prayers and deep thinking, जिसकी वजह से Shah Abdul Latif जो थे वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा जो वक्त थे वो अल्लाह ताला की इबादत में और डीप थिंकिंग यानी कि गहराई, गहरी सोचों में गुजारा करते थे। His spiritual power grew stronger with prayers and devotion. अब इनकी जो रूहानी ताकत थी वो स्ट्रॉन्ग होती गई नमाज़ों यानी कि इबादत और अल्लाह से अकीदत के साथ। So much so that people began to be attracted towards him. अब इस कदर अकीदतमंदी और स्पिरिचुअल ग्रोथ की वजह से, मतलब कि Shah Abdul Latif की इस कदर खुदा से मोहब्बत और अकीदतमंदी की वजह से लोग जो है Shah Abdul Latif Bhittai की तरफ माइल होना शुरू हुए। Anyone who came to him was strongly impressed by his gentle ways. अब इनका जो अंदाज़ था, इनका जो लहजा था, उसकी वजह से लोग जो है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होने लग गए। And his followers increase day by day. और इनके जो फॉलोअर्स थे, इनके जो मानने वाले थे, इनके जो अकीदतमंद थे, वो दिन ब दिन बढ़ते चले गए। Close to the mound on which Lal Latif came to live is a natural lake. अब जिस माउंड यानी जिस टीले पर Shah Abdul Latif Bhittai रहते थे वहाँ पर एक झील थी, कुदरती झील थी। His poetic nature love the calm atmosphere. अब इनकी जो शायरी की जो नेचर थी, शायरी मिजाज था, उनको ये प्यारा और सुकून भरा जो माहौल था वो बहुत ही ज़्यादा पसंद था। He would spend much of his time sitting on the bank of his lake. Shah Abdul Latif Bhittai अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है वो इस झील के किनारे बैठ कर गुजारना पसंद किया करते थे। As he sat there he prayed to God and sometimes compose verses in his praise. अब जब वो वहाँ बैठा करते थे तो वहाँ पर अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहा करते थे और समटाइम्स जो है वो अल्लाह ताला की तारीफ़ में कुछ वर्सेस यानी कि कुछ लाइनें या कुछ शायरी भी किया करते थे। अब है death and remembrance. Lal Latif died in 1752 on the mound where he had lived. Shah Abdul Latif का इंतकाल 1752 में हुआ उसी टीले पर जहां पर वो रहा करते थे। He was buried on the same mound और उन्हें वहीं पर दफन किया गया। It is said that one day he ordered the musician to play music. They played continuously for three days. When they stopped playing, they found the poet dead. अब ये कहा जाता है कि एक दिन Shah Abdul Latif Bhittai ने मौसीकारों को यानी कि जो म्यूज़िक बजाने वाले होते हैं उन्हें बुलाया और उनसे कहा कि वो म्यूज़िक को प्ले करें। अब वो लगातार तीन दिन तक म्यूज़िक प्ले करते रहे और जब उन्होंने म्यूज़िक स्टॉप किया तो उन्हें पता चला कि जो शायर हैं यानी कि लाल लतीफ़ Shah Abdul Latif Bhittai जो हैं वो इंतकाल कर चुके हैं। A famous king of Sindh, Ghulam Shah Kalhoro, was so devoted to him that he built a grand mausoleum over his grave. अब जो किंग थे, फेमस किंग, बहुत ही मशहूर बादशाह थे सिंध के गुलाम शाह कल्होड़ो, वो जो थे Shah Abdul Latif Bhittai के बहुत ही ज़्यादा अकीदतमंद थे और उन्होंने Shah Abdul Latif Bhittai की जो कब्र थी उसके ऊपर एक शानदार मकबरा तामीर करवाया। The lovely white dome of the shrine represent the purity and dignity of Latif. अब इनके मकबरे का जो प्यारा सा सफ़ेद गुंबद है वो रिप्रेजेंट करता है पाकीज़गी और वक़ार को। किसकी पाकीज़गी और वक़ार को? Shah Abdul Latif की जो पाकीज़गी थी, जो प्योरिटी थी उनकी, जो डिग्निटी थी, जो वक़ार था उनको, उसको रिप्रेजेंट करता है। ठीक है। His devotees collected his poetry and this collection is called the Risalo of Shah Abdul Latif. इनके जो अकीदतमंद थे उन्होंने Shah Abdul Latif Bhittai की जो शायरी थी उनको कलेक्ट किया और उसे एक जगह जमा किया जिसे कहा जाता है Risalo of Shah Abdul Latif. Every year the devotees celebrate his Urs which commences on 14 Safar and lasts for 3 days. हर साल जो है उनके जो अकीदतमंद उनके जो उर्स को सेलिब्रेट करते हैं, मतलब जिस दिन वो पैदा हुए थे उस दिन को सेलिब्रेट करते हैं, यानी चौदह सफ़र को पैदा हुए थे तो उस दिन सेलिब्रेशन की जाती है और ये जो उर्स है वो तीन दिन तक रहता है। ठीक है। अब है शाह लतीफ़ पोइट्री। शाह लतीफ़ Shah Abdul Latif was a sensitive, gentle and kind soul. Shah Abdul Latif जो थे बहुत ही ज़्यादा हसास, शरीफ और नर्म मिजाज के मालिक थे। He was a Sufi in the true sense of the word. अब सूफ़ी का जो मतलब होता है ना असल मायनों में, वो असल में बिल्कुल वैसे ही सूफ़ी और बुज़ुर्ग थे, मतलब उन्होंने इस वर्ड का पूरा हक अदा किया। The word Latif literally means fine, delicate, tender, elegant and light. अब इनके नाम का जो मतलब है वो है रोशनी, खूबसूरत, नाजुक, केयरिंग, सॉफ्ट हार्टेड, ठीक है। This meaning is truly reflected in both his poetry and his personality. अब इनके नाम का जो ये मतलब है वो इनकी शायरी और इनकी शख्सियत दोनों में झलकता है। Moreover he was a poet of the people. मज़ीद ये, मोर ओवर का मतलब होता है मज़ीद, ठीक है। मज़ीद ये कि Shah Abdul Latif Bhittai जो थे वो लोगों के शायर थे, वो आम लोगों के शायर थे। So he wrote in the language of the common man. तो उन्होंने जो शायरी लिखी वो भी कॉमन मैन यानी कि आम आदमी की ज़बान में ही लिखी। In his poem he writes mainly about Sindh and his neighbouring regions. अब Shah Abdul Latif Bhittai जो थे अपनी नज़मों में आमतौर पर सिंध और इनके पड़ोसी इलाकों के बारे में भी लिखा करते थे। हाउएवर, हाउएवर का मतलब होता है ताहम। He also mentions distant cities such as Istanbul and Samarkand and also talk about Sindhi sailors. अब Shah Abdul Latif Bhittai ने दूर दराज के जो शहर थे जैसे कि इस्तांबुल, समरकंद का भी अपनी शायरी में तज़किरा किया और साथ ही सिंधी मल्लाहों, अब सिंधी मल्लाहों मल्लाह सेलर्स, अब सेलर्स मतलब मल्लाह होते हैं, मल्लाह जो कश्ती को चलाने वाला होता है। Their navigation techniques and their voyages as far as the Malabar coast, Sri Lanka and the island of Java. अब उन्होंने जो मल्लाह थे, जो सेलर थे, उनकी नकलो हमल की तकनीक, उनके सफ़र के बारे में भी जो मालाबार साहिल, श्रीलंका और जावा आइलैंड का भी उन्होंने अपनी शायरी में तज़किरा किया। Here is the translation of one such verse. और यहाँ पर अब हम अब इनकी जो शायरी में से एक जो बंद है उसका हम यहाँ पर ट्रांसलेशन यानी कि इंग्लिश तर्जुमा पढ़ेंगे। अब यहाँ पर Shah Abdul Latif Bhittai कह रहे हैं, clouds return and once again it rains. अब बादल लौट आए हैं और एक बार फिर बारिश हो रही है। Lightning flashes from all sides and with it, अब बिजली हर तरफ से चमक रही है। And with it some go to Istanbul. अब इसी के साथ ही कुछ इस्तांबुल चले गए। Other turn to the west, कुछ ने मगरिब का रुख कर लिया। Some shine bright over China and other take care of Samarkand. कुछ जो है वो चाइना के ऊपर चमक रहे हैं और कुछ समरकंद का ख्याल रख रहे हैं।
अब ये क्या है जो इस्तांबुल जा रहा है, मगरिब की तरफ जा रहे हैं? यहाँ पर शायर जो है वो बात कर रहे हैं बादलों की कि बादल दोबारा लौट आए हैं, बारिश होने लग गई है, हर तरफ जो है बिजली चमक रही है। अब उनमें अब इसी के साथ क्या हुआ कि कुछ बादल इस्तांबुल चले गए, कुछ मगरिब की तरफ चले गए, कुछ जो है चाइना पर जाकर चमकने लग गए और कुछ जो है वो समरकंद का ख्याल रख रहे हैं। Some wander to Rome, to Kabul and Kandahar, some lie on Delhi, Deccan thundering over. अब इसमें से कुछ रोम, काबुल, कंधार जाते हैं, कुछ दिल्ली, दक्कन पर जाकर बरस रहे हैं। माय बिलव्ड अल्लाह, ए मेरे प्यारे अल्लाह, may you always make Sindh a land of abundance. अब यहाँ पर शायर जो है वो अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि ए मेरे प्यारे अल्लाह, सिंध की जो सरज़मीन है उसको हमेशा कसरत रखना, यानी कि इस सरज़मीन को हमेशा माला माल रखना। My beloved Allah, may you make prosperous the whole universe. और इसके बाद फिर शायर यानी कि Shah Abdul Latif Bhittai अल्लाह ताला से दुआ करते हुए कहते हैं कि ए मेरे प्यारे अल्लाह, इस दुनिया को भी यानी इस पूरी कायनात, यूनिवर्स मतलब कि कायनात, इस पूरी कायनात को भी खुशहाल बना। ठीक है। His collected poems have been compiled in Shah Jo Risalo. Shah Abdul Latif की जो पोएम्स थी उनको कलेक्ट करके कंपाइल किया गया और एक रिसाला शाह जो रिसालो के नाम से बनाया गया, which has been translated into English, Urdu and other language, जिसको ट्रांसलेट भी किया गया है इंग्लिश में, उर्दू में और डिफरेंट लैंग्वेजेस में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस चैप्टर के बाद तो आप लोग इस रिसाले को ज़रूर फाइंड कीजिएगा और इसे रीड कीजिएगा। ठीक है। और then आगे हम चलते हैं। His spiritual and mystic poetry carries a message of love which makes it universal and acceptable to the entire human race. अब इनकी रूहानी और सूफियाना शायरी एक मोहब्बत का पैगाम देती है जो कि इस पूरी नस्ल यानी या फिर पूरी कायनात के लिए एक आलमगीर और इसे काबिल कबूल बनाती हैं। ठीक है। Shah Abdul Latif Bhittai is and always will be remembered for his great poetry with love and reverence. अब Shah Abdul Latif Bhittai जो हैं इनकी अजीम शायरी इनकी मोहब्बत और अकीदत के साथ हमेशा याद रखे जाएंगे। तो ये था आज का लेक्चर जिसमें हमने इंग्लिश का chapter 2 कंप्लीट किया। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे समझ आया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप चाहें तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स से शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।